Good evening everyone. मैंने कहा था मैं साढ़े नौ बजे आऊँगी एनटीपीसी पर, लेकिन बहुत सारे डिस्कशन करने हैं अभी। तो सबसे पहले हम स्टार्ट तो कर देते हैं एनटीपीसी से। देखो, एनटीपीसी में बहुत सारे स्टूडेंट्स के क्वेश्चंस आ रहे थे और वो चाह रहे थे एक शॉर्ट वीडियो में बता दूं उनमें, शॉर्ट वीडियो में बता दूं कि आ, किस तरह से एग्ज़ाम का पैटर्न होगा। तो मैं आपको एक बहुत, आप चाहो तो मेरे ऑफिस में आके ये फोर पेजेस ले भी सकते हो, जो मैं आपको दिखा दूं कि क्या है इसके बारे में। आ, देखो, ये मैं दिखाना चाह रही हूँ आपको कि एक तो वैकेंसी जो है thirty five thousand two hundred and seventy seven है, जिसमें एक सी बी टी वन होगा और एक सी बी टी टू होगा। अब आओ सबसे पहले मैं आपको सी बी टी वन का बता दूं। देखो ध्यान से, जनरल अवेयरनेस फोर्टी मार्क्स के होंगे, मैथमेटिक्स थर्टी मार्क्स के, जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग जो है थर्टी मार्क्स के। कुल मिला के नब्बे मिनट में आपको सौ क्वेश्चंस करने हैं। जनरल अवेयरनेस का मतलब होगा कि कंप्लीट जीएस, मतलब हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स सब कुछ मिला के, ठीक है। इसीलिए जनरल अवेयरनेस का अच्छा वेटेज है। लेकिन मैं आपको और एक चीज दिखाऊंगी कि आज आप सीबीटी टू में आप देखो जनरल अवेयरनेस दस क्वेश्चन बढ़ जा रहे हैं, मैथ्स के पांच क्वेश्चन बढ़ जा रहे हैं, रीजनिंग के पांच क्वेश्चन बढ़ जा रहे हैं। देखा आपने, यानी कि बीस क्वेश्चन टोटल बढ़ जा रहे हैं। लेकिन अब आप देखो समय जो है नाइन्टी मिनट्स ही है। इसका मतलब है कि उतने ही समय में आपको बीस एक्स्ट्रा क्वेश्चंस करने हैं। और आप जनरल अवेयरनेस का देखो, जनरल स्टडीज जिसको मैं कहूंगी, फोर्टी क्वेश्चन से बढ़कर फिफ्टी क्वेश्चन हो जा रहा है। मैं इसी चीज को नज़र में रखते हुए मैं आपको एक चीज सजेस्ट करना चाहूंगी कि देखो, मैथ्स और रीजनिंग आप लोगों ने एसएससी के बैचेस में कर लिए हैं। कल हम एक बैच शुरू कर रहे हैं आठ से ग्यारह जनरल स्टडीज का बैच। मॉर्निंग में बिल्कुल फ्रेश दिमाग में अगर चाहो तो आप मॉर्निंग में आइए। आठ से ग्यारह का बैच शुरू कर रहे हैं और उस बैच में बिल्कुल हम लोग कोशिश हमारी यही रहेगी कि आर बार आरआरबी का टारगेटेड तरीके से हम बैच चलाएं, जिसमें जीएस जितने भी आरआरबी में पहले क्वेश्चंस आए हुए हैं वो सारे आपको क्लासेस में हम देंगे और उसी को टारगेट करते हुए ये बैच चलाएंगे, ताकि आपका ये जो जनरल स्टडीज जिसको आप बहुत ज़्यादा अवॉइड करते हुए एसएससी में, वो अवॉइड ना हो। और बहुत जल्दी ही मैं पिछले जो आपके क्वेश्चन पेपर्स जो रेलवे के होते आए हैं उनको इवैल्यूएट करके मैं आपके क्लासरूम में ही अनाउंस कर दूंगी कि किस सब्जेक्ट का कितना वेटेज होता है और कितना आप उस पर टाइम दोगे। तो ये ध्यान रखना कि ये जनरल स्टडीज़ के लिए हम जीएस स्पेशल बैच ला रहे हैं जो अप टू आईएएस प्री के लेवल तक का बैच होगा।
यानी कि उसमें असिस्टेंट कमांडेंट का बैच का भी पूरा कवर होगा, I S pre तक का कवर होगा। लेकिन हम आपको रेलवे के क्वेश्चंस पूरा कंप्लीट उस बैच में टीचर्स को खासकर बताया जा रहा है कि इसको आप आरआरबी को टारगेटेड करके चलोगे कि बच्चे से ये जो क्वेश्चन है जो वो एसएससी में बहुत इग्नोर करके चलते हैं वो इग्नोर ना हो और वो अच्छे से कर सके। तो ध्यान रखना, कल ज़रूर आप आठ से ग्यारह में हमारे यहाँ पे डेमो के लिए आ जाना जनरल स्टडीज़ के लिए। अब आप आते हैं मैथमेटिक्स में, तो मैथ्स में सिलेबस बिल्कुल सेम है। मैं आपको सिर्फ टॉपिक दिखाना चाहती हूँ कि कौन-कौन से टॉपिक जो है जो मैथ्स में और रीजनिंग का मिला के आपको अलग दिखेगा। सबसे पहले जो एलिमेंट्री स्टैटिस्टिक्स है वो मैथ्स में आपके एसएससी में नहीं आते हैं, आपको आरआरबी में आएगा। पजल पीओ का सिलेबस है जो एसएससी में नहीं आते, आरआरबी में आएगा। डेटा सफिशिएंसी पीओ में आता है और एसएससी में नहीं दिखता, ये ये आरआरबी में आएगा। डिसीजन मेकिंग आपको पीओ में दिखता है, डिसीजन मेकिंग का एक अलग लेवल होता है जो सी सैट में यानी कि सिविल सर्विसेज में होता है, लेकिन आरआरबी में दिखेगा आपको जो एसएससी में आप नहीं पढ़ते हो। उसके बाद मैप्स बिल्कुल डिफरेंट चीज है जो आपको रीजनिंग में इसमें आएगा। ग्राफ्स का इंटरप्रिटेशन जो है वो एसएससी का सिलेबस नहीं है। ये सारी चीजें, ये पूरा complete elementary statistics, puzzle, data sufficiency, decision making, maps and interpretations of graph, ये एसएससी में नहीं आता है, ये आपके आरआरबी में आएगा। उसके बाद आइए, तो आप लोग जो मुझसे पूछ रहे थे कि मैम किस तरह से इसमें हमें प्रेफरेंस भरना चाहिए, तो सबसे पहले डिपेंड करता है कि आपका प्रेफरेंस क्या है। आप ग्रेजुएट हैं तो प्रेफरेंस आपका स्टेशन मास्टर होना चाहिए, फिर आ, फिर आपका कोस्ट गार्ड्स का होना चाहिए, गुड्स गार्ड्स का होना चाहिए, सॉरी गुड गुड्स गार्ड्स का होना चाहिए। लेकिन इसके अलावा अलावा अब अगर आपकी टाइपिंग ठीक है और नहीं भी ठीक है तो सीख लो, क्योंकि टाइपिंग का बहुत एलिमेंट्री टेस्ट होने वाला है, बहुत elementary, thirty words for English and twenty five words for Hindi, तो इसीलिए बहुत आसान होगा, वो आपके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा। तो ये हो गया। और ध्यान रखना, जो आप प्रेफरेंस भरोगे, जितना ज़्यादा वैकेंसी है जिस जगह से, उतना ज़्यादा वहाँ से फॉर्म्स भी भरे जाएंगे। इसीलिए जो आपके घर के नज़दीक हो, जो आप कंफर्टेबली आप जहाँ से घर भी जा सको और मतलब आपकी लाइफ कंफर्टेबल रहे, वहाँ पे आप वहाँ से फॉर्म भरो, क्योंकि जितना ज़्यादा वैकेंसी होगा उतना ज़्यादा वहाँ से लोग भरेंगे। सेकेंडली इंग्लिश नहीं है तो जान लो इलाहाबाद जोन के जो बच्चे होते हैं वो इंग्लिश में ही मार खाते हैं, तो इसीलिए इंग्लिश में आप अगर कमज़ोर है तो अगर आप सोचोगे इलाहाबाद में तो आपको अच्छा टक्कर मिलेगा। ऐसा नहीं है कि इलाहाबाद के स्टूडेंट्स सिर्फ इंग्लिश में थोड़ा प्रॉब्लम फेस करते हैं, बाकी में बहुत धुरंधर होते हैं। जहाँ तक आपके मेडिकल का सवाल है उसके लिए मैं अलग से एक लेके आऊँगी, क्योंकि देखो मेडिकल में आ, पूरा कंप्लीट लिखा हुआ है, मेडिकल में बहुत डिटेल में लिखा हुआ है आपके नोटिफिकेशन में, जो हमने बेसिकली हम यहाँ उठा के लेके नहीं आए हैं क्योंकि हमें इसकी ज़रूरत महसूस नहीं हुई। आप देखिए सबसे ज़्यादा इलाहाबाद, मुंबई, आ, मैं आपको दिखा दूँ, अगर आप जोन वाइज देखो तो सबसे ज़्यादा इलाहाबाद, मुंबई, सिकंदराबाद, कोलकाता, चेन्नई, यहाँ तक आपको बहुत ज़्यादा वैकेंसीज दिख रहे हैं। ये देख लीजिए, शुरुआत में आपको अराउंड अजमेर तक, बैंगलोर और उसके बाद अजमेर तक आपको अच्छी खासी वैकेंसी दिख रही है, तो इसलिए वैकेंसीज देख लो। आ, अच्छा, उसके बाद आपने मुझसे पूछा है आरआरबी का ऐसे कल एक सेमिनार भी हो रहा है, जितने तरह के क्वेश्चंस लेके आना चाहते हो आप लेके आ जाइए, मैं वहीं रहूँगी। बस चलती रहेगी गोपालपुर के लिए, तो आपका गोपालपुर में कल साढ़े ग्यारह बजे सेमिनार है, ठीक मेरे क्लास के बाद ही सेमिनार है, तो मैं वहीं पर रहूँगी और आपके जो भी डाउट्स होंगे वो पहले क्लियर कर दूँगी, उसके बाद निकलूँगी। तो सेमिनार में आओ अगर आप के और भी क्वेश्चन से डाउट्स हैं, प्लस अच्छे आपको गाइडेंस के लिए हम लोग टीचर्स भी वहाँ प्रोवाइड कर रहे हैं, आप लोग देख लो। अच्छा, उसके बाद आपने पूछा है दिल्ली पुलिस का, है ना। आ, देखो आप लोग का जो फ्यूचर है या फिर आप लोग का जो बेरोजगारी है बहुत बड़ा मुद्दा नहीं है, आ, बहुत बड़ा मुद्दा नहीं है, बहुत छोटा सा मुद्दा है सरकार के लिए, तो इसीलिए इतना ध्यान नहीं दिया गया, वरना चौदह तारीख को ही ये आना था Delhi Police Constable का वैकेंसी। लेकिन आपको पता है चौदह तारीख को ऐसा आ, हो गया कि उसके बाद सबका ध्यान पाकिस्तान और वो सब में चला गया, तो लोगों ने इसका ध्यान नहीं दिया क्योंकि मिनिस्ट्री भी सारे इसमें इन्वॉल्व हो गए थे। और आज आपको पता ही है, कल ऐसा अनाउंसमेंट हो गया कि आज से आचार संहिता लग गया है, इसीलिए पाँच हज़ार जो वैकेंसी है, पाँच हज़ार वैकेंसी ऑलरेडी सैंक्शन हो चुका है Delhi Police Constable का। जान लो Delhi Police Constable का वैकेंसी सैंक्शन हो चुका है और वो आएगा ही आएगा, लेकिन अब आएगा आपके लोकसभा के इलेक्शन के बाद। मतलब समझ में आया? कभी भी कोई सरकार कोई वैकेंसी अनाउंस करती है तो दूसरी सरकार उसको आके नहीं बंद करती है। और इस पे अब काफ़ी स्ट्रिक्ट पॉलिसी भी बन रही है, जजेस जो कोर्ट्स में कह रहे हैं कि ऐसे नहीं कि एक सरकार अनाउंस करे दूसरी सरकार आके उसको ख़त्म कर दे, वो नहीं हो सकता। तो इसीलिए ये ऑलरेडी दो बार Delhi Police के द्वारा सूचित किया जा चुका था कि हमें अर्जेंट रिक्वायरमेंट है, जिसके बाद पाँच हज़ार वैकेंसी ऑलरेडी सैंक्शन हो चुका है, लेकिन अब उसका अनाउंसमेंट नोटिफिकेशन तो अब नेक्स्ट गवर्नमेंट आने पर ही होगा, यानी कि आपको पता है आचार संहिता लग गया है, इसीलिए अब वो कंटिन्यू अभी आ, वो नहीं आ सकता। लेकिन तैयारी जारी रखो क्योंकि इतना आसान नहीं होगा। हाँ, एक चीज़ बहुत अच्छी बात है कि अगर आप RRB NTPC का बैच कर लोगे तो फिर आपको Delhi Police Constable का बैच करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उसका रीज़न आपको पता ही है, सेम मैथ्स, सेम रीजनिंग और सेम जनरल स्टडीज, तो फिर आपको अलग से Delhi Police Constable का बैच करने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मेरा सजेशन मानो कि अभी आप लोग फटाफट ये तैयारी कर लो। अच्छा हाँ, ये चीज़ मैं बता दूं आपको, जो आपका आरआरबी जेई का शुरू हुआ था ना, उसमें तीस क्वेश्चन साइंस के थे अलग से, जान लेना। इसमें ऐसा कुछ नहीं है। इसमें जो चालीस क्वेश्चन है और उसके बाद जो आपके सीबीटी टू में पचास क्वेश्चन है वो पूरा कंप्लीट जनरल स्टडीज का है, इसीलिए वो चीज़ इसमें नहीं है, आप ध्यान रखना। ओके, और बताइए। अब देखिए जो Delhi Police के लिए ज़रूरी है वो चाहिए आपको चाहिए। अच्छा, कुछ लोगों ने मुझे कहा है कि मैम सीएचएसएल में अगस्त का डेट दे दिया है। देखो, तीन साल पहले तक, दो साल पहले तक उन्होंने कहा था कि नहीं अब हम अगस्त का ही मानेंगे, अगस्त का ही मानेंगे, और उन्होंने मान लिया, क्योंकि अगर सेकेंड हाफ में वैकेंसी डिक्लेयर होता है तो अगस्त ही मानेगा। अब आप चाहोगे जनवरी हो जाए वो नहीं होगा, इसलिए आपका डेट ऑफ बर्थ अगर प्रॉब्लम हो रहा है तो उसमें कोई कोर्ट भी आपको हेल्प नहीं करेगी आप, ठीक है। और बताइए, ऑनलाइन टेस्ट ऑलरेडी जेई का चल रहा है, आरआरबी जेई का, इसका हम बहुत जल्दी शुरू करने वाले हैं, क्योंकि मैंने कहा था आपको कि इन सब का प्रूफ रीडिंग मैं खुद करना चाहती हूँ, इसीलिए इसका कंप्लीट मैं आपको आ, बना रही हूँ इसका टेस्ट सीरीज, और बुक भी बहुत जल्दी बाजार में आ जाएगा। और बताइए, कोई क्वेश्चन है तो आपको? हाँ, अब तो देखो एक चीज़ है, ईडब्ल्यूएस का अगर आपका सर्टिफिकेट नहीं बन रहा है बहुत बड़ा प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि उसके बिना भी आप फॉर्म भर सकते हो, ये बात हो चुकी है। लाइव क्लास जो है, आ, कल का सेमिनार तो लाइव कई हमारे सेंटर्स में चल रहा है, इसलिए अपने सेंटर से पूछ लेना, क्योंकि कल साढ़े ग्यारह बजे का लाइव कई सेंटर्स पे होगा। और आ, एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि मैं अपना बैच लेके आने जा रही हूँ बहुत जल्दी ही ऐप में, और इसका मैं क्लियरली बता दूं तो उसमें बहुत डिटेल में मैं पढ़ाने जा रही हूँ। आ, कुछ लोग यही कह रहे हैं कि कहीं ऐसा ना हो आप भी बैच में आए और फिर वापस भाग जाए। देखो, बहुत सोच समझ के मैं आ रही हूँ।
उसका दो तीन रीज़न है कि एक तो आ, मैं चाहती हूँ कि मैं बहुत अच्छे से आराम से अपने स्पीड में आपको पढ़ाऊँ, क्योंकि इंग्लिश एक भाषा है, उसको नियम कानून में बांधना थोड़ा मुश्किल है, लेकिन फिर भी हम लोग जब बुक्स लिखते हैं तो rule number so and so लिखना पड़, पड़ता है। कारण क्या है कि जो दूर में बैठा हुआ स्टूडेंट है उनको हम कैसे समझाएँ, तो इसीलिए मैंने अपने बुक में भी रूल्स लिखे थे। अदरवाइज मैं चाहती हूँ कि मैं कंसेप्चुअल कंसेप्चुअल आपको पूरी तरह से पूरी इंग्लिश कंसेप्चुअल समझा दूंगी। मेरा ग्रामर ही मुझे लगता है खाली ग्रामर की अगर मैं बात करूं तो वही ढाई सौ घंटे के ऊपर हो जाएगा, क्योंकि मैं बैठ के चैप्टर्स में आवर्स लिख रही थी कितना आवर्स मुझे चाहिए पर चैप्टर। तो जब मैंने जब काउंट किया तो मैं थोड़ा सा खुद ही टेंशन में आ गई कि पता नहीं क्या आप लोग सोचोगे, क्योंकि मुझे ग्रामर में ही ढाई सौ घंटे चाहिए। टेन थाउजेंड के ऊपर वोकैब कराऊंगी मैं आपको, और इसमें मैं बता दूं आपको कि वोकैब रूट से इतना होगा कि अगर मैं वोकैबुलरी की बात करूं तो वर्ड पावर मेड इजी में वोकैबुलरी के जितने जितने रूट्स हैं उससे ऊपर रूट मैं आपको दूंगी क्लास में, जो मैं ऐप में आऊँगी। इसका मतलब टेन थाउजेंड से ऊपर तो वोकैब हो जाएगा, ढाई सौ आवर्स के ग्रामर हो जाएंगे और न्यूमरस प्रैक्टिस सेट होंगे। आप हो सके तो मेरा केडी लाइव करके टेलीग्राम का एक चैनल बनाया है मैंने, उसको ज्वाइन कर लो। उसमें आपको मैं सारा असाइनमेंट्स देती रहूँगी और आप जब हमारे बैच में आपका एडमिशन हो जाएगा, आपका फ़ी जैसे आ जाएगा, तो आपको स्टडी मटेरियल डिस्पैच हो जाएगा यहाँ से। और जो असाइनमेंट मैं डे टू डे देती हूँ वो मैं आपको उसमें केडी के केडी लाइव के टेलीग्राम चैनल में प्रोवाइड कर दूंगी और उसके बाद वो हम क्लास में डिस्कस कर लेंगे। तो ऐसे करके मुझे लग रहा है कि मैं इंग्लिश में अगर मुझे आप फोर हंड्रेड आवर्स दे दोगे तो मैं आपको कह सकती हूँ कि कोई भी ऐसा एग्ज़ाम नहीं होगा इस दुनिया का ऑब्जेक्टिव एग्ज़ाम जिसको आप क्वालिफाई नहीं कर सकते हो। लेकिन मेरे साथ बहुत पेशेंस के साथ पढ़ना होगा आपको। और मैं आपको बता दूं, मैं जो पढ़ाती हूँ एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ाती हूँ, कुछ भी अननेसेसरी नहीं पढ़ाऊंगी, ना उसमें बातें चलेंगी और ना ही उसमें कोई मजाक होना चाहिए। बस उसमें बहुत सीरियस और बहुत डेडिकेटेड हम लोग पढ़ाई करेंगे। हाँ, ये है कि मैं कभी भी आपको बोर नहीं करूंगी, क्योंकि क्लास में भी मेरी यही कोशिश रहती है कि आप कभी क्लास में बोर मत ना हो, क्योंकि ऐसे भी आपको पता ही है कि इंग्लिश में आप लोग थोड़ा सा पेशेंस भी और इंटरेस्ट भी लूज़ करते हो। तो बहुत जल्दी मैं अपने ऐप में लेके आ रही हूँ और इसके बारे में मैं बहुत जल्दी आपको डिटेल बता दूं कि हाँ, एक छोटी सी चीज़ मैं बता दूं कि फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल में हमारा बैच शुरू हो जाएगा। Thank you so much.